एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे DDL and DML languages in SQL database management system. तो DDL means data definition language and DML means data manipulation language. Okay, so first हम पढ़ेंगे data definition language. So data definition language क्या होती है, जैसे कि हम वर्ड से ही हमें पता चल रहा है कि जो डेटा को डिफाइन करने के लिए लैंग्वेज यूज की जाती है उसे data definition language बोलते हैं। इसमें हमारे चार कमांड्स आती हैं, create, alter, drop and truncate. ठीक है, तो बेसिकली जो data definition language है ये हमारी के, किस चीज़ के लिए होती है, जो कि हमारा टेबल बनता है या फिर कुछ भी database में ऑब्जेक्ट बन रहा है उसका जो मोस्टली स्कीमा जो हम बोल सकते हैं उसको तैयार करने के लिए हम data definition language use करते हैं। तो इसमें जैसे फर्स्ट कमांड हमारी क्रिएट कमांड है। सो क्रिएट कमांड किस चीज़ के लिए यूज होती है, it is use to create objects in the database such as tables. ठीक है, अगर हमें टेबल्स को क्रिएट करना है, मतलब हमें टेबल का स्ट्रक्चर क्रिएट करना है कि उसमें कितने कॉलम्स होंगे, ठीक है, क्या क्या उसके कॉलम्स होंगे, तो उसके लिए हम क्रिएट कमांड यूज करते हैं। वैसे ही हमारी होती है alter command, it is use to modify the structure of an existing database object. अब हमारे पास एक स्ट्रक्चर स्कीमा किसी टेबल का बन गया, ठीक है, उसमें हमारे नंबर ऑफ कॉलम्स बन गए। अब अगर हमें उस कॉलम्स को कुछ मॉडिफाई करना है, हमें उसमें कुछ ऐड करना है या डिलीट करना है उन कॉलम्स को, तो हम ऑल्टर कमांड का यूज करते हैं। ठीक है, अभी हम ये सब एक एग्जाम्पल के थ्रू देखेंगे। ठीक है, इसके बाद थर्ड होती है, पहले हम इनके पास डेफिनेशन देख लेते हैं। अब थर्ड होती है drop, it is use to delete an entire object. ठीक है, अगर हमारे पास, हम क्या चाहते हैं कि हमारी जो हमने कोई टेबल बनाई है उसको या फिर कोई भी ऑब्जेक्ट बनाया उसको अगर हम एंटायरली डिलीट करना चाहते हैं तो उसके लिए हम ड्रॉप कमांड का यूज करते हैं। ट्रंकेट का कब यूज होता है, it is use to delete all records from a table but does not delete the table structure. अब हमने जो क्रिएट से टेबल स्ट्रक्चर क्रिएट कर दिया था, अगर हम चाहते हैं कि हमने उसके अंदर जो भी रिकॉर्ड्स डेटा इंसर्ट करा है वो सारा का सारा हम डिलीट करना चाहते हैं तो हम ट्रंकेट का यूज करते हैं। ये सारे रिकॉर्ड्स को तो डिलीट कर देता है बट हमारा जो स्ट्रक्चर है उसको डिलीट नहीं करता है। ठीक है, ये अब हम एक एग्जाम्पल के थ्रू देखेंगे जिससे आपके और अच्छे से समझ में आ जाएगा ये। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे मैंने ये सारी जितनी भी हमारी कमांड्स है वो हम एक एक करके यहाँ पे देखेंगे। तो अब इसमें सबसे पहले जो कमांड आती है वो क्या है, हमारी क्रिएट कमांड। तो जैसे कमांड लिखेंगे create table employees, employee ID. ठीक है, तो इसका मतलब क्या है कि क्रिएट टेबल मतलब एक हमें टेबल बना रहे हैं जिसका नाम क्या है, एम्प्लॉयज टेबल है। उसके अंदर हम कौन कौन से फील्ड आ रहे हैं, एम्प्लॉय आईडी जिसका टाइप आपका इंट है, फिर फर्स्ट नेम जिसका टाइप वेर कैर है, लास्ट नेम जिसका अगेन टाइप आपका वेर कैर है, एंड सैलरी जिसका इंट है। तो ये अब हमारी क्रिएट टेबल से हमारा क्या होगा, जब हम ये कमांड लिखेंगे तो इससे हमारी ये वाली टेबल क्रिएट हो जाएगी जिसमें कि जितने भी कॉलम्स है, जैसे एम्प्लॉय आईडी हो गया, first name, last name, salary, जो जो हमने अपने फील्ड दिए थे उससे ये जो हमारा एक ढांचा हम बोल सकते हैं कि स्कीमा, बस एक स्ट्रक्चर तैयार हो जाएगा कि हमारी टेबल दिखेगी कैसे, उसमें कौन कौन से कॉलम्स होंगे। ठीक है, दूसरी बात, दूसरी जो कमांड है वो हमारी है ऑल्टर टेबल Employee add mobile number integer. अब ये क्या बोल रहा है कि जो हमारी टेबल है एम्प्लॉय, उसमें उसको ऑल्टर करो और उसमें क्या करे, एक हम एक मोबाइल नंबर और जो कि इंटीजर टाइप का है वो भी एक फील्ड हम इसमें ऐड कर लें। तो इस, इस जब हम ये कमांड चलाएंगे तो इससे क्या होगा कि यही टेबल में एक और कॉलम, एक और यहाँ पे आपका कॉलम इसमें इंसर्ट हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से एक और कॉलम इंसर्ट हो जाएगा जिसका कि जो नाम है वो आपका क्या आ जाएगा, मोबाइल नंबर फील्ड नाम आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आपका मोबाइल नंबर आ जाएगा। तो इससे क्या हुआ कि आपका फिर से जो इसका स्कीमा है, जो इसका स्कीमा है, जो भी जो भी हमने एग्जैक्ट दिया है मोबाइल नंबर इस तरीके से आएगा, मैंने बस दिखाने के लिए आपको ये लिखा है। तो अब इससे क्या होगा कि फिर से जो आपका सिर्फ स्कीमा है, जो स्कीमा है उसमें आपका एक और फील्ड कॉलम ऐड हो गया। अभी यहाँ पे data definition language में जो भी रिकॉर्ड्स होते हैं उसकी हम कोई बात नहीं करते, सिर्फ हम स्कीमा स्ट्रक्चर की बात करते हैं, क्योंकि ये आ, होता ही हमारा सिर्फ स्कीमा के लिए, ठीक है। फिर इसकी जो तीसरी कमांड आती है वो आती है ड्रॉप, ड्रॉप टेबल एम्प्लॉय। तो ये क्या बोल रहा है कि जो टेबल ड्रॉप टेबल है एम्प्लॉय उसे आप ड्रॉप कर दीजिए। तो इससे क्या होगा, जैसे ही आप ये वाली कमांड एग्जीक्यूट करेंगे तो ये कंप्लीट टेबल जो आपकी पूरी की पूरी टेबल है, ये पूरी की पूरी टेबल आपकी डिलीट हो जाएगी, ठीक है। उसका कुछ भी स्ट्रक्चर कुछ नहीं बचेगा, सब पूरी टेबल डिलीट हो जाएगी। और इसकी जो फोर्थ है ट्रंकेट टेबल एम्प्लॉय, इससे क्या होगा कि आपकी जो ये जो एम्प्लॉय है इसकी जितनी भी अगर आपने इसमें रिकॉर्ड्स इंसर्ट करे, जैसे एम्प्लॉय आईडी वन और आपने टू मतलब नेम देके कुछ भी इसमें जितना भी डेटा इंसर्ट करा है, तो वो क्या करेगा कि आपका सारा का सारा डेटा जैसे ही आप ट्रंकेट टेबल एम्प्लॉयज query देंगे, इसे एग्जीक्यूट करेंगे, तो ये सारा का डेटा डेटा आपका चला जाएगा। बस आपका जो स्ट्रक्चर है वो आपका मेंटेन रहेगा। तो ड्रॉप और ट्रंकेट में ये डिफरेंस होता है कि ड्रॉप में तो पूरा टेबल चल जाती है, स्ट्रक्चर भी नहीं रहता, बट ट्रंकेट में आपका स्ट्रक्चर रहता है, ठीक है। ऑल्टर से क्या होता है, आपका एक और अगर आपको कॉलम इंसर्ट करना है, या ऑल्टर का मतलब होता है चेंज करना है इस टेबल को, तो आप ऐड करना चाहें डिलीट करना चाहें। और क्रिएट से तो आपका क्या होगा, पूरा जो भी आप इसमें कॉलम देंगे उससे क्रिएट टेबल करके आपके सारा स्कीमा बिल्ड होगा। तो ये थी हमकी हमारी data definition language की चार वो, ठीक है। तो इस अब हम जाएंगे अपने दूसरे उसमें जो होती होती है data manipulation language, ठीक है। अब data manipulation language में आपके आते हैं इंसर्ट आता है, ठीक है, अपडेट आता है, सेलेक्ट आता है, डिलीट आता है, ठीक है। अब इंसर्ट में आप कैसे देते हैं कमांड, इंसर्ट इनटू एम्प्लॉय। तो हमने एम्प्लॉय टेबल तो पीछे क्रिएट से बना दी थी, अब उसमें जो हमारे फील्ड है employee ID, first name, last name, salary, जो चार हमने फील्ड दिए थे उनमें हमें वैल्यूज इंसर्ट करनी है। तो वैल्यूज हम यहाँ पे देंगे वन, ये हमने वैल्यूज दे दी। तो जब हम ये वाली query एग्जीक्यूट करते हैं तो हमारी अब इस जो स्ट्रक्चर टेबल हमने बनाई थी इसमें वैल्यूज इंसर्ट हो जाएंगी। एम्प्लॉय आईडी वन इंसर्ट हो गई, नेम आपका इंसर्ट हो गया, लास्ट नेम और सैलरी इंसर्ट हो गई। तो इंसर्ट कमांड अब किसमें, अब जो data manipulation language वाली कमांड्स है तो ये क्या कर रही है, ये डेटा रिकॉर्ड्स इनमें वर्क कर रही है। जैसे कि इन्होंने इंसर्ट कमांड से हमारा एक रिकॉर्ड इंसर्ट हो गया इसमें, ठीक है। अब इसकी जो दूसरी कमांड आती है वो आती है आपकी अपडेट कमांड। तो update employee set salary equals to sixty thousand where employee ID equals to one. तो ये क्या बोल रहा है कि अपडेट करो एम्प्लॉय टेबल को और सेट करो सैलरी को सिक्सटी थाउजेंड, कहाँ पे, जहाँ पे कि एम्प्लॉय आईडी आपकी वन है। तो पहले आप देखेंगे एम्प्लॉय आईडी कहाँ पे वन है, तो एम्प्लॉय आईडी यहाँ पे वन है। यहाँ पे क्या करना है हमें, अब सैलरी को हमें सिक्सटी थाउजेंड करना है, ठीक है, जहाँ पे कि फिफ्टी थाउजेंड थी उसको करो और इस टेबल को अपडेट करो। तो यहाँ पे क्या होगा, इसके बाद यहाँ पे जो आपकी सैलरी है वो यहाँ पे सिक्सटी थाउजेंड सेट हो जाएगी। तो अगेन जो आपकी जो अपडेट कमांड है उसने भी क्या करा, आपके रिकॉर्ड डेटा पे काम किया, ठीक है। इसके बाद है सेलेक्ट स्टार फ्रॉम एम्प्लॉय। वैसे ये डेटा query लैंग्वेज के अंदर भी आती है, क्योंकि इससे क्या होता है कि आपकी जो सारी की सारी फील्ड्स है, अगर हम करते हैं सेलेक्ट स्टार फ्रॉम, तो जितने भी आपके जितने भी रोज, जितने भी आपके रोज में डेटा है ये सारा का सारा आपको पूरी वैल्यू मिल जाती है सेलेक्ट वाली कमांड से, ठीक है। अब इसकी चौथी है delete from employees where employee ID equals to one. तो क्या बोल रहा है कि आप एम्प्लॉय टेबल से डिलीट करो कहाँ पे, जहाँ पे एम्प्लॉय आईडी वन है। तो जहाँ पे एम्प्लॉय आईडी वन है उसका आप पूरा का पूरा डेटा डिलीट करो। तो डिलीट वाली इस कमांड से क्या होगी, जो ये पूरी की पूरी रो है आपकी, ये पूरी रो है, तो इससे ये पूरी की पूरी रो आपकी डिलीट हो जाएगी, ठीक है। डिलीट फ्रॉम एम्प्लॉय, जहाँ पे एम्प्लॉय आईडी वन है। तो इसने अगेन क्या किया कि डिलीट कमांड भी आपकी मैनिपुलेशन में आती है, तो इसने अगेन फिर डेटा में वर्क किया, मतलब रिकॉर्ड्स पे वर्क किया। तो ये डिफरेंस होता है आपका data definition language और मैनिपुलेशन लैंग्वेज में, ठीक है। तो अब एक्चुअली क्या होता है कि ये आपको समझ तो आ गया, लेकिन हमारा जो competitive exam होता है उसमें क्या होता है कि ये बहुत क्वेश्चन बहुत कॉमन आता है कि drop command is a D D L और DML लैंग्वेज और your truncate, मतलब ट्रंकेट कमांड is DDL और DML लैंग्वेज। बट क्या होता है कि हमारे पास इतना कुछ याद करने के लिए होता है उस टाइम पे कि हमें थोड़ा कंफ्यूजन हो जाता है। तो इसके लिए मैंने मतलब एक सिंपल, वैसे तो आप लोगों को समझ आ गया होगा, बट एक सिंपल ट्रिक लगी, मतलब इस टाइम पे कि जब एकदम से याद नहीं आ रहा तो आप उसे कैसे थोड़ा बहुत ट्रिक से याद रख सकते हैं। तो देखो सी here, जो हमारी data definition language, तो डेफिनेशन लैंग्वेज जो होती है वो एक्चुअली हमारा पूरा स्कीमा तैयार करती है। तो वो एक हाई पावर वाली लैंग्वेज होती है जो कि क्या कर सकती है कि मतलब जैसे क्रिएट, तो क्रिएट क्या करता है कि हमारा पूरा का पूरा स्कीमा तैयार करता है, पूरा का पूरा जो हमारा इसका स्ट्रक्चर होगा वो तैयार करता है। तो ये एक क्या करता है कि पावरफुल लैंग्वेज, क्योंकि ये पूरा हमारा स्कीमा बना रहा है, ठीक है, हमारे कॉलम्स बना रहा है, पूरी टेबल बना रहा है। उसके बाद जो अल्टर होती है वो भी क्या कर रही है, एक स्कीमा पे काम करेगी, मतलब वो भी कॉलम्स पे काम कर रही है। फिर जो हमारा ड्रॉप है उसने पूरा का पूरा इसको ही हटा दिया, मतलब इसके पास हाई पावर है।
और जबकि हम अगर इधर देखें, अ, इन कमांड्स में देखो तो जैसे इंसर्ट कमांड है, वो क्या कर रहा है हमारा बस एक ज़्यादा से ज़्यादा एक कॉलम्स की बात कर रहा है, मतलब उसके पास क्या पावर है, एक कॉलम को ही इंसर्ट, एक रो, सॉरी एक रो को इंसर्ट करने की पावर है कि वो एक रो इंसर्ट कर पा रहा है और उसमें सिर्फ फील्ड डेटा इंसर्ट कर रहा है। मतलब आपको ये ध्यान रखना है कि जो मैनिपुलेशन है वो मोस्टली सिर्फ रिकॉर्ड्स पे काम करेगी, वो क्या कर रहा है, इंसर्ट कर रहा है डेटा को। अपडेट क्या करता है, इसी डेटा में से किसी भी डेटा को अपडेट करता है, डिलीट करता है या कुछ भी उसमें मॉडिफाई करता है, वो भी डेटा पे काम कर रहा है। डिलीट भी क्या करता है कि कोई भी जो हमारा एक पूरा डेटा है, जैसे कि एम्प्लॉय आईडी वन था, तो उस डेटा के फील्ड को से उसने एक रो को, अ, जो रो है हमारा डेटा उसको डिलीट किया। सेलेक्ट हमारा सबको सेलेक्ट कर देता है। तो ये मोस्टली डेटा पे काम करता है और ये हमारे स्ट्रक्चर पे काम करता है, जो हमारी data definition है वो स्ट्रक्चर पे काम करता है, ठीक है। बस इसकी छोटी सी एक ट्रिक अगर आप, अ, याद रखना चाहें तो इसमें मैं जो जैसे कि जो हमारे अल्फ़ाबेट स्टार्ट होते हैं वो हमारे कैसे होते हैं, एबीसी से स्टार्ट होते हैं। तो जो इनिशियल के अल्फ़ाबेट्स हैं, ठीक है, जो हमारे इनिशियल वाले अल्फ़ाबेट्स हैं वो मोस्टली हमारी data definition language में आ रहे हैं, ठीक है, क्योंकि ये स्ट-, पहले आती है, पहले स्ट्रक्चर क्रिएट होता है, ज़्यादा पावरफुल है। तो वो देखो जैसे कि अल्टर कमांड आ गई, वो भी हमारे ए से स्टार्ट हो रही है। फिर स-, जो क्रिएट कमांड है वो हमारी सी से स्टार्ट हो रही है, ठीक है। तो जो मतलब इनिशियल ऑफ अल्फ़ाबेट्स हैं वो आप थोड़ा याद रखिए कि वो D D F, D D L के लिए यूज होते हैं। अब जैसे यहाँ पे डी आ गया तो डी अब ड्रॉप कम, फिर ड्रॉप कमांड हमारी डी से आ गया, अब डी से डिलीट भी आ रहा है, बट थोड़ा आपको ध्यान रखना है कि ड्रॉप एक थोड़ा बड़ा वर्ड है कि जो ड्रॉप कर रहा है मतलब पूरा ही गिर छोड़ दे रहा है, मतलब ड्रॉप कर दे रहा है डेटा। लेकिन डिलीट क्या है आपका, एक एक करके रिकॉर्ड को डिलीट करेगा, ठीक है। और जो आपके बाद के अल्फ़ाबेट्स हैं जैसे आई हो गया आपका, फिर यू हो गया, एस हो गया, तो ये मोस्टली आपके किसके लिए यूज हो रहे हैं, डेटा मैंने, क्योंकि ये हमारे जो अल्फ़ाबेट्स हैं ये बाद में आते हैं हमारे, अ, जो हमारी एल ये ए बी सी डी वाली वो होती है। तो इसमें जैसे इंसर्ट हो गया आपका, ये इनके बाद आता है, तो इसमें आई यूज हो गया, अपडेट के लिए यू यूज हो गया, सेलेक्ट के यूज हो गया। बस थोड़ा आपको डी का ध्यान रखना है और यहाँ पे बस एक ट्रंकेट का याद रखना है, क्योंकि ये वैसे अल्फ़ाबेट वाइज लेट आता है लेकिन ये DDL में आता है। लेकिन इसके, इसके आपको पावर से याद रखना है कि ट्रंकेट जो कमांड है वो क्या कर रही है, उसके बाद इतनी पावर है कि वो सारे रिकॉर्ड्स को डिलीट कर देती है, इसलिए ये हमारी data definition language यूज में होती है, ठीक है। तो hope you got it, thank you.